ओम सिरी गनेशायन अमदोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 दिसंबर सौंबार के रासी फलके बारे में की हा दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन- लिकिन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिस चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्त होगा जो आपको काफी सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तों आपको अपने कर छित्र में आज कई कारों के लिए प्रसन रहेगा दोस्तों आपकी आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके विवसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा सामंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तों आपकी मुला मदद भी करेंगे जा दोस्तों साती साथ धर्मिक क्रिया कलापों में विवरत दी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्स करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्से ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो उसका सुबभल आपको अवस्से ही प्राप्त होगा दोस्तों यह आप मान कर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आप के लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पैणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भोग सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी बड़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोति में बीतेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रिया काबू में आ जेंगी या दोस्तो साती सात पेसे के लेंदेन में भी आज आपको सावधानी रखना आती आवसक है तता किसी भी अन्य वेक्ति को धन देना नुकसान दायक हो सकता है इस दिन मानसिक असांती तता तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती है इसलिए किसी भ करेका ठोस निर्न लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तो साती सात क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अतियाव शक्ता है अन्य था विवाद की इस्तितिय बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्यान रहें कि आपकी बातों से किसी को ठेस ना पहुचे जिहां दोस्तो अगर आप परिवार को जोड़ कर रखना चाते हैं तो आपको अपने जीवन में कुछ समझोतों के लिए तयार रहना होगा अन्य और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तयार रहना होगा दोस्तों साथी साथ उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी कोंकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा खाई नहीं दे रहा लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवश्कता नहीं है क्योंकि मेहनत कभी व्यर्थ नहीं जाती दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ केसी रहने वाली है दोस्तो यदि आप अपने प्रेमी प्रेमी का को प्रपोज करना चाते हैं त दोस्तो आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में घनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदान करेगी जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती च्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रहनक शत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेंदेन में भी अधिक फायदा होगा रुके हुए सबी कर रहे हैं आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योज नहीं बनाएंगे वैपार को लेकर भी आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविश्य में चलकर आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन भहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो बुद्धिमानी से आप उरजा सक्ती का प्रियोग करें ताकि आपको सारेरिक रूप से कोई परिसानी ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तो साथिसाथ यदि आप उमर दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगा सुनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और साथिसाथ आपको अपने खानपान पर भी विशेश रूप से ध्यान देने की आवज सकता पड़ सकती है दोस्तो साथिसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद मंदिर जाएं और भगवान शिव को आप दूध और मिश्री अवश्य चड़ाएं और साती सात भगवान शिव के मंत्र ओम नमश शिवाएं मंत्र का मनी मन एक सो आट बार जाप अवश्य करें और अपनी मनो काम नए मांगें जै दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान शिव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आप बहुत या सानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान बहुलेनात का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बहुलेनात तवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद